मतलब आप ऐसे नॉर्मल रहो और कोई एकदम से रॉक स्टार बनकर बैठा रहे और आपके व्हाट्सएप के अंदर ताका झांकी करता रहे, आपके मैसेजेस पढ़ता रहे, आपके व्हाट्सएप को कहीं और बैठकर यूज करता रहे और आप सभी को पता भी नहीं, मतलब कतई बर्दाश्त करने वाली बात ही नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सभी पता कर सकते हैं कि आप सभी का जो व्हाट्सएप है वो कहीं और चल रहा है कि नहीं चल रहा है, किसी और ने आपका व्हाट्सएप कंट्रोल तो नहीं किया है। ये चीज आप कैसे पता कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप से। तो ये चीज के लिए आप सभी इस वीडियो को पहले लाइक कर दीजिएगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या आपका व्हाट्सएप अगर कोई यूज करे तो क्या आप उसे छोड़ोगे, नीचे कमेंट करके बताइएगा। तो सबसे पहला काम आपको अपना व्हाट्सएप जो है उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे पहली चीज आप सभी को नए अपडेट में ध्यान देने वाला बात यह है कि आप सभी को नोटिफिकेशन आपको देखना है। देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे कोई भी नोटिफिकेशन में ये चीज इन्फॉर्म नहीं किया जा रहा है कि मेरा व्हाट्सएप कहीं और चल रहा है। पहले क्या होता था कि एक नोटिफिकेशन आता था कि हाँ आपका जो व्हाट्सएप है वो क्रोम में यूज हो रहा है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी प्रकार का कोई भी नोटिफिकेशन अब आपको देखने को नहीं मिलता है। दूसरा चीज आप सभी को यहाँ पे चेक करना है कि आपके परमिशन के बगैर कोई मैसेज ऐसा तो नहीं है जो कि फॉरवर्ड हो रहा है, कोई भेज रहा है, या फिर कोई मैसेज को आपने पढ़ा ही नहीं है और कोई और ने पढ़ लिया, तो ये चीज को भी आपको ध्यान रखना है। तीसरा चीज, अब यहाँ पे आपको फाइनल स्टेप जो है वो आपको फॉलो करना है। वो क्या करना है कि यहाँ पे जो आपको तीन डॉट का एक ऑप्शन दिख रहा है इस पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लिंकेड डिवाइस, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी को क्लिक करना है। तो देख सकते हैं कि मेरे इस व्हाट्सएप के अंदर यहाँ पे लिंकेड डिवाइस के अंदर दो डिवाइस मेरा दिख रहा है और इसका मतलब यह है कि इन दोनों जगह पे मेरा जो व्हाट्सएप है वो चल रहा है, एक विंडो में और एक मैक ओएस में। तो समझ रहे हो, यही चीज मैं आपको बता रहा था। आपके व्हाट्सएप में हो सकता है कि ऐसा कुछ रहे। ये देखिए आपने व्हाट्सएप खोला, यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक किया, लिंकेड डिवाइस पे क्लिक किया, यहाँ पे इस तरीके से क्लीन एंड क्लियर अगर आपको दिखे तो समझो कि आपका व्हाट्सएप सेफ है। लेकिन गलती से भी अगर आपको कुछ ऐसा दिख जाए तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए लिंकेड एट रमुना लोकेशन भी आपको यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। तो ये चीज से आप भी अंदाजा लगा सकते हो कि आपका व्हाट्सएप किसने कंट्रोल किया था और कहां से कंट्रोल करके यूज कर रहा है। तो यहाँ पे आप सभी को फट से लॉग आउट कर देना है। आपको डेट भी दिखाएगा कि कब ये आपका व्हाट्सएप एक्टिव किया था, ठीक है। यहाँ पे अगर हमने क्लिक किया तो देखो आज एक्टिव था आठ बज के बयालीस मिनट पे। तो इस पे यहाँ पे आप सभी को लॉग आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपका ये लिंकेड डिवाइस नीचे आ जाएगा। तो समझो कि आप सभी का नया व्हाट्सएप में आपका जो व्हाट्सएप है वो एकदम सेफ है।
उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and good bye.